स्टार्ट करते हैं। तो हमारा सिलेबस क्या है? AKS stand for Azure Kubernetes service. ठीक है, इसको ना कई लोग बोलते हैं मैनेज Kubernetes service, ये भी बोलते हैं। क्या रीजन है? तो AKS को अंडरस्टैंड करना है तो सबसे पहले आप समझो Kubernetes के बारे में, समझो कि Kubernetes क्या है। तो Kubernetes की अगर हम लोग बात करें तो ये है वर्क स्टेशन मैनेजमेंट टूल। अब वर्क स्टेशन मैनेजमेंट टूल का मतलब क्या हो गया? वर्क स्टेशन मैनेजमेंट टूल अगर हम लोग देखें तो टेक्नोलो-, टेक्नोलॉजी धीरे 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 क्या करती गई, आगे बढ़ती गई। तो पहले इंडस्ट्री में हमें डेटा सेंटर में सेटअप करने के लिए पहले हमें कंप्यूटर्स यूज किया करते थे, बेयर मेटल कंप्यूटर जिसको हम लोग कहते हैं। क्या यूज करते थे? कंप्यूटर्स यूज किया करते थे। तो ऐसे एक कंपनी के अंदर 1000 कंप्यूटर, 2000 कंप्यूटर्स सर्वर लेवल के होते थे और फिर इनको यूज करके हम लोग डेटा सेंटर बनाते थे। और जब हम लोग डेटा सेंटर बनाया करते थे तो फिर वो नेटवर्किंग डिवाइसेस वगैरह हमें चाहिए, राउटर्स चाहिए, स्विच चाहिए, आईपी एड्रेस चाहिए, फायरवॉल चाहिए, एन नंबर ऑफ चीजें चाहिए। आप सबको पता है कि बेयर मेटल के जमाने में प्रॉब्लम ही होती थी कि इंफ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट बहुत हाई चला जाता था और 40% 50% मैन पावर एक्चुअल गोल की तरफ फोकस ना करके आपकी कंपनी इन इंफ्रास्ट्रक्चर में ही उलझी रहती थी, है ना। कोई कंपनी अगर किसी को सर्विस दे रही है तो उस इंफ्रास्ट्रक्चर में ही उनकी 40% मैन पावर लगे हुए हैं और मेन गोल क्या है? सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करना, सर्विसेज देना, न्यू फीचर्स ला के देना। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, मार्केट में वर्चुअलाइजेशन का टेक्नोलॉजी आ गया। तो वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी आने से थोड़ा सा रिलीफ मिला गया लोगों को कि जहाँ पर हजार वीएम हजार बेयर मेटल मशीन की जरूरत पड़ती थी वहाँ 200 में काम हो जाता था।
इस तरीके से। बट वर्चुअलाइजेशन बोले तो वीएम वेयर कंसेप्ट आने के बाद, ओपन स्टैक कंसेप्ट आने के बाद भी चीजें रुकी नहीं। फिर मार्केट में एक न्यू टेक्नोलॉजी लॉन्च हुई, कंटेनाइजेशन। क्या हुई? कंटेनाइजेशन। तो लोगों ने कंटेनाइजेशन को प्रोडक्शन पे यूज करना स्टार्ट कर दिया, इंडस्ट्री में यूज करना स्टार्ट कर दिया, और काफी अच्छी टेक्नोलॉजी थी। इससे सबसे ज्यादा प्रॉफिट कंपनी को जो हुआ वो हुआ कॉस्ट को लेके। आप सबको कंटेनराइजेशन के बारे में पता होगा, कंटेनर के बारे में, कि आप 10 एम बी, 20 एम बी, 25 एम बी रिसोर्सेज पे अपनी एक एप्लीकेशन को इनिशियल स्टेज पे रन करके रन कर सकते हो। फिर आगे लोड बढ़ेगा तो इंक्रीज करता जाएगा। बट वीएम के केस में, बेयर मेटल के केस में तो ऐसा होता था कि आपको इनिशियल स्टेज में ही चार जीबी रैम आपको फिक्स करके देनी होगी। क्यों देनी होगी? क्योंकि एक सेपरेट ऑपरेटिंग सिस्टम चलेगा। बट कंटेनराइजेशन के केस में ऐसा नहीं है, उसको इनिशियल स्टेज में जितनी रिक्वायरमेंट है उतनी में ही वो आपका काम कर, कर, कर जाता है। तो जब देखा कि कंटेनराइजेशन टेक्नोलॉजी आया तो सबसे ज्यादा प्रॉफिट क्या हुआ? कॉस्ट को लेके। क्या हुआ? कॉस्ट। जहां वन थाउजेंड बेयर मेटल लगाने पड़ते थे, वीएम वेयर आने के बाद दो सौ बेयर मेटल लगाने पड़ रहे हैं, बट कंटेनराइजेशन आने के बाद आप देखो तो पचास में ही काम हो जाना है। मतलब जितना नीड है उतना ही लगाइए, उससे एक्स्ट्रा नहीं। बट पहले के केस में, बेयर मेटल के केस में एक्स्ट्रा आपको रखना पड़ता था। तो जब कंटेनराइजेशन टेक्नोलॉजी आ गई तो कंटेनराइजेशन टेक्नोलॉजी के अंदर अब हमें कंटेनर कंप्यूटर के तौर पे हमारा कंटेनर वर्क करेगा। तो अब कंटेनर को मैनेज करना है हमें, कंटेनर की पूरी मैनेजमेंट हमें देखनी है। लाइक कंटेनर की नेटवर्किंग, कंटेनर का फायरवॉल, कंटेनर का स्टोरेज, कंटेनर की हाई अवेलेबिलिटी, कंटेनर की ऑटो स्केलिंग, कंटेनर का load balancer, each and everything. मतलब एक डेटा सेंटर को बनाने के लिए कंप्यूटर तो ठीक है, नीड पड़ी रही है, बट कंप्यूटर के अलावा और क्या-क्या चीज चाहिए पूरे डेटा सेंटर को तैयार करने के, तो एन नंबर ऑफ रिसोर्सेज चाहिए। Switch, router, firewall, storage, gateway, load balancer, बहुत सारी चीजें चाहिए। बट यहाँ पर कंप्यूटर की जगह क्या है? कंटेनर है। और कंटेनर एक सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर के तौर पे वर्क करता है जो आपको दिखाई नहीं देता। तो इन सब की मैनेजमेंट करने के लिए मार्केट में मैनेजमेंट टूल लॉन्च हुआ जिसका नाम है Kubernetes.
और भी बहुत सारे मैनेजमेंट टूल है, बट Kubernetes ही बूम पे क्यों चला? क्योंकि डॉकर स्वॉर्म भी आपने सुना होगा पहले कभी, डॉकर स्वॉर्म भी यही करता था। पर डॉकर स्वॉर्म के साथ प्रॉब्लम ये है कि बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, एक लार्ज इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए परफेक्ट नहीं है। डॉकर स्वॉर्म की एक लिमिटेशन है कि आपका इंफ्रास्ट्रक्चर इस लेवल का होगा तो यूज करें, बहुत बड़े लेवल का होगा तो वो श्योरिटी नहीं देता कि परफेक्ट है। बट Kubernetes में कहा जाता है कि जितना भी बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर हो वो आपको हैंडल कर लेगा, because Kubernetes developed by Google company. किसने डेवलप किया? गूगल कंपनी ने। और गूगल कंपनी पब्लिक में लाने से पहले अपने डेटा सेंटर में इन्होंने 10 साल यूज किया। क्या किया? 10 साल Kubernetes को यूज किया, देन उसके बाद इन्होंने पब्लिक पे लॉन्च किया। और जब पब्लिक पे लॉन्च किया तो linux फाउंडेशन नाम की ऑर्गेनाइजेशन इसको हैंडल करती है आज। But Kubernetes core open source है। क्या टोटल ओपन सोर्स है? आपकी कंपनी कंटेनराइजेशन टेक्नोलॉजी यूज करना चाहती है तो उसे वर्क स्टेशन मैनेजमेंट टूल चाहिए, मतलब कंटेनर को मैनेज करने वाला टूल चाहिए, तो Kubernetes को फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हैं, नो डाउट। क्यों यूज कर सकते हैं? क्योंकि ये ओपन सोर्स है, अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हो, नो डाउट। बट Kubernetes को यूज करने के लिए आपको एक हाई मैन पावर स्किल्स की नीड होती है। हाई मैन पावर स्किल्स का मतलब ये होता है कि Kubernetes के ऊपर अगर आप कोर Kubernetes यूज करते हैं तो आपको कोई इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल का सपोर्ट नहीं मिलेगा, कोई इंटरप्राइजेस लेवल का सपोर्ट नहीं मिलेगा। किस टाइप के सपोर्ट की मैं बात कर रहा हूं? मैं सपोर्ट की बात कर रहा हूं कि अगर आप Kubernetes को यूज करके आपकी इंडस्ट्री क्लस्टर सेटअप करती है तो क्लस्टर सेटअप करते टाइम कोई इंटरप्राइजेस सपोर्ट्स नहीं है, आपको अपने लेवल पे करना। क्लस्टर, रनिंग क्लस्टर में कोई मेंटेनेंस की प्रॉब्लम आती है, आपकी कंपनी को अपने लेवल पे करना है। और भी बहुत सारी चीजें देखें Kubernetes के साथ जो आपको नीडेड एप्लीकेशन जो इंटीग्रेट करनी पड़ती है, जैसे CI/CD की हो गई, मॉनिटरिंग की हो गई, ग्राफिकल की हो गई, ये आप, ये सब भी आपको अपने लेवल पे कॉन्फ़िगरेशंस करनी होगी। आपको कोई इंटरप्राइजेस लेवल का सपोर्ट नहीं मिलता Kubernetes के केस में। तो ये सारी प्रॉब्लम्स को देखते हुए azure कंपनी ने क्या किया, अपना Kubernetes service लॉन्च कर दिया। अब ये अपना Kubernetes service का मतलब क्या है? है वही Kubernetes कोर, कोई चेंजेस नहीं है, है वही Kubernetes, बट इन्होंने ऑब्जर्व किया कि अगर कोई company Kubernetes open source core Kubernetes को यूज करती है तो उसको किस किस स्टेज से ट्रबल करना पड़ता है। तो वो सारे स्टेज को इन्होंने अपने लेवल पे कॉन्फ़िगर कर दिया और फिर आपके सामने एक ready to move Kubernetes service launch करके दिया और कहा कि आपको Kubernetes यूज करने के लिए जो क्लस्टर बनाने की जो क्लस्टर बनाने के लिए जो आपको कॉन्फ़िगरेशन करनी पड़ती थी, जहां पर आप परेशान होते थे, वो इन्होंने खुद आपको करके प्रोवाइड कर दिया। थोड़ा और आगे चलता हूं। जैसे मान लो आपको कोर Kubernetes यूज करना है, आपको कंपनी में आपके पास कोई एप्लीकेशन है, ठीक है, आपके डेवलपर्स एप्लीकेशंस बनाते हैं और आपको दे दिया और बोला कि इसे प्रोडक्शन में डिप्लॉय करो। तो आपके पास तीन तरीका है, आप बेयर मेटल मशीन खरीदें उसके ऊपर कर लें। एक तरीका आपके पास है कि कम बेयर मेटल मशीन खरीदे और वर्चुअलाइजेशन का कंसेप्ट डिप्लॉय करे उसके ऊपर कर ले। एक नया तरीका मार्केट में आ चुका है क्लाउड कंप्यूटिंग का, कि आप क्लाउड पे जाए और वहां से वीएम्स ले लें। या आपके पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजी क्या है कि आप उतनी वीएम्स ना लें, आप क्या लें, कुछ वीएम्स ले लें, कुछ बेयर मेटल मशीन ले लें, कुछ aws में मशीन ले लें, ज्यादा ना लें, और अपना क्लस्टर सेटअप कर लें, इनमें Kubernetes डिप्लॉय कर लें। तो इनमें अगर आपको Kubernetes डिप्लॉय करना है इस तरीके से, तो आपको सबसे पहले फिजिकल सर्वर्स आपको लेने होंगे। या तो आप फिजिकल सर्वर्स ले रहे हैं या तो फिर आप aws में मशीन्स ले रहे हैं, लेकिन सबसे पहले आपका काम होगा फिजिकल नेटवर्किंग करना। सबसे पहला काम होगा फिजिकल नेटवर्किंग करना। फिजिकल नेटवर्किंग का मतलब क्या हो गया कि ये जो आपने पांच कंप्यूटर्स लिए हैं या पचास कंप्यूटर्स लिए हैं, इनके ऊपर आपको आईपी कॉन्फ़िगरेशंस करनी है, ऑपरेटिंग सिस्टम इन पे डालना है, फिर आपस में इन सबको पिंग पुंग करना है, फिर उसके बाद आपको सिलेक्शन करना है कि इन क्लस्टर के अंदर, इन ग्रुप के अंदर आपका मास्टर नोड कौन सा होगा, ठीक है, वर्कर नोड कौन सा होगा, मास्टर नोड को रेडी करने के लिए क्या-क्या कंपोनेंट्स हमें लोड करने होंगे, मास्टर नोड की हाई अवेलेबिलिटी बनाने के लिए आपको एच ए प्रॉक्सी सेटअप कैसे करना होगा, क्योंकि एक को अगर आपने मास्टर बना दिया वो अगर डाउन हो गया तो आपका पूरा क्लस्टर बैठ जाएगा। तो मास्टर नोड की हाई अवेलेबिलिटी के लिए आपको एच ए प्रॉक्सी वगैरह सेटअप करना होगा कि आपको डिसीजन लेना है कि एक मास्टर रखें, दो रखें, तीन रखें, कितने रखें। फिर कल को ये मास्टर नोड की जो कम्युनिकेशंस आपस में चलती हैं तो वो सर्टिफिकेट का इस्तेमाल करती हैं, सीए सर्टिफिकेट। तो सीए सर्टिफिकेट कैसे इसमें मैप करानी है, फिर वो सीए सर्टिफिकेट एक्सपायर्ड हो जाता है तो उनको रिन्यू कैसे करानी है, फिर बीच में आपके क्लस्टर पे कोई मेंटेनेंस माँगता है तो मेंटेनेंस आपको करनी है। फिर क्लस्टर के अंदर आपको Kubernetes में ग्राफिकल की सर्विस चाहिए कि यार ये कमांड लाइन नहीं, ग्राफिकल पॉइंट हमें चाहिए, तो वो आपको इंटीग्रेशन करनी पड़ेगी। Kubernetes में बाहर से आने वाली ट्रैफिक कंट्रोल करने के लिए आपको इंग्रेस कंट्रोलर सेटअप करना पड़ेगा। Kubernetes पे ऑटोमेशन डिप्लॉयमेंट के लिए आपको सीआईसीडी सेटअप खुद से करना पड़ेगा। उसके बाद फिजिकल नेटवर्किंग आपने की है, जिसके अंदर आपने राउटर, डीएनएस, स्विच, ये सारी चीजें यूज की। फिर बाद में बात आती है कि Kubernetes के अंदर आपको सॉफ्टवेयर लेवल की नेटवर्किंग सेटअप करनी पड़ेगी। तो ऐसे समझ लो कोर Kubernetes यूज करते हो तो आपको अपने क्लस्टर को यूजिंग स्टेज में लेके आने के लिए कि आप यूज कर सको Kubernetes service को, आपको 80% पहले मैन पावर का यूज करना पड़ेगा सेटअप करने के लिए। उसके बाद कोई भी आपको एंटरप्राइज लेवल का सपोर्ट नहीं मिल रहा है इन सब काम को करने के लिए। तो इसीलिए azure कंपनी ने अपनी एक क्या सर्विस लॉन्च की, azure Kubernetes service. क्या लॉन्च कर दी सर? Azure Kubernetes service, जिसमें बेनिफिट्स क्या है? जिसमें बेनिफिट्स ये हैं कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि आपको क्लस्टर सेटअप करने की जरूरत नहीं है। आप चाहिए आपको क्लस्टर के अंदर कितने नोड्स चाहिए, आप जस्ट फ्यू क्लिक कर दीजिए, वो आपको सेटअप करके दे देंगे। उसके बाद आपने अगर पहले कभी Kubernetes लॉन्च किया हो अपनी लाइफ में, Kubernetes सेटअप किया हो, तो आप लोगों को पता होगा कि Kubernetes सेटअप करने के लिए हमें पता होना चाहिए कि एक हार्डवेयर में कितना रैम होना चाहिए, एक हार्डवेयर में कितना रैम होना चाहिए। तो अगर मैं थोड़ा इनकी ऑफिशियल साइट पे आपको लेके चलूं, इनकी ऑफिशियल साइट क्या है, Kubernetes डॉट आई ओ, यहाँ आ गया।
तो इनकी ऑफिशियल साइट में अगर आप चलो तो देखो ये आपसे बता रहे हैं कि अगर आपको Kubernetes क्लस्टर सेटअप करना है ओपन सोर्स कोर लेवल का, तो आपको क्या क्या ध्यान रखना है। कह रहा है linux होस्ट होना चाहिए, वो भी क्या होना चाहिए, Linux distribution and Debian Red Hat. फिर क्या कह रहा है कि दो जीबी और मोर ऑफ रैम पर मशीन। फिर कह रहा है दो सीपीयू। फिर कह रहा है full network connectivity between all machine in the cluster, public और प्राइवेट नेटवर्क is a fine. ये वही कह रहा है कि आपस में पिंग पुंग सारे मशीन होना चाहिए। फिर कह रहा है unique host name, MAC address, product UID for every node. फिर कह रहा है certain ports are open for your machine. कह रहा है क्लस्टर आप सेटअप तो करोगे, लेकिन जिसको मास्टर बना रहे हो, जिसको वर्कर बना रहे हो, उसमें फायरवॉल पे कुछ पोर्ट्स आपको ओपन करने पड़ेंगे। तो इन पोर्ट्स को आपको लेके ध्यान रखना पड़ेगा कि कौन सा पोर्ट्स ओपन करना है। लाइक अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो ये मुझे बता देगा कौन कौन से पोर्ट्स मुझे ओपन करने पड़ते हैं। ये देखो, ये सारे पोर्ट्स मुझे ओपन करने पड़ेंगे मास्टर नोड पे। अगर आप जिस नोड को मास्टर बनाना चाहते हो उस पर ये पोर्ट्स ओपन करने पड़ेंगे। क्यों करने पड़ेंगे? क्योंकि मास्टर नोड के अंदर एपीआई सर्विस चलती है जो इस पोर्ट पे काम करती है। तो मान लो अगर ये पोर्ट आप ओपन नहीं करोगे तो आपके वर्कर नोड कभी भी मास्टर नोड से कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एपीआई सर्विस मास्टर नोड पे चल रही होती है और एपीआई सर्विस इस पोर्ट पे। तो इंटरव्यू में ना बहुत बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि आप बताइए एपीआई सर्वर कौन से पोर्ट पे काम करता है, या कल को कुछ ट्रबल शूट करना पड़ेगा, एपीआई सर्विस अगर आपकी काम नहीं करती है तो हिरार्की सिस्टम पे आप जब ट्रबल शूट करने पहुंचोगे तो आपको ये स्टेज भी चेक करना पड़ेगा, कहीं ओएस का फायरवॉल तो डिस्टर्ब नहीं कर रहा, कहीं कुछ तो नहीं है, कहीं फायरवॉल में कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए कि भाई Kubernetes का कौन सा पोर्ट नंबर होता है, Kubernetes के एपीआई सर्वर कौन से पोर्ट पे काम करते हैं। ऐसे ही आप सबको पता है कि Kubernetes के अंदर जो डेटाबेस होता है वो ईटीसीडी डेटाबेस होता है, तो डेटाबेस इस पोर्ट पे काम कर रहा। फिर आपकी क्यूबलेट सर्विस इस पोर्ट पे काम कर रही है, फिर शेड्यूलर नाम की सर्विस इस पोर्ट पे काम कर रही है, फिर कंट्रोलर मैनेजर सर्विस इस पोर्ट पे काम कर रही है। तो कह रहा है कि मास्टर में सारे पोर्ट्स आपको ओपन करने पड़ेंगे। फिर वर्कर नोड्स में अगर हम देखें तो क्यूबलेट्स नाम की सर्विस वर्कर नोड पे चलती है, तो वर्कर नोड में भी ये पोर्ट आपको ओपन करना पड़ेंगे। फिर क्यूब प्रॉक्सी नाम की सर्विस चलती है तो ये पोर्ट ओपन करने पड़ेंगे। फिर नोड पोर्ट सर्विस चलती है तो ये पोर्ट ओपन करने पड़ेंगे। तो आप अपने लेवल पे अगर कोर क्लस्टर बनाते हो तो आपको ये सारी चीजें पहले सेटअप करनी पड़ेंगी जो Kubernetes अपनी ऑफिशियल साइट पे बता रहा है। फिर आगे क्या कहता है, फिर आगे ये कहता है कि swap configuration, the default behaviour of kubelet was to fail to start if swap memory was detected on a node, right. ये साफ साफ कह रहा है कि Kubernetes टेक्नोलॉजी क्या कहती है, मैं उन ऑपरेटिंग सिस्टम पे लोड नहीं होंगी जिसमें स्वैप कॉन्फ़िगरेशन एनेबल हो। अच्छा, आप लोगों को स्वैप के बारे में पता है? स्वैप मेमोरी क्या होती है? हाँ जी,
क्लियर नहीं है सर मेमोरी, एक बार ओवरव्यू दे दीजिए।
राइट। और किसी को क्लियर है स्वैप के बारे में पता है क्या? तो स्वैप मेमोरी के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। linux के अंदर, अ, सन सोलारिस नाम की कंपनी ने कंसेप्ट लॉन्च किया था स्वैप मेमोरी का। क्योंकि पहले हुआ क्या करता था, पहले हुआ क्या करता था कि ये आपका फॉर एग्जांपल linux सर्वर है और इसके अंदर चार जीबी फिजिकल रैम है, ठीक है। तो रनिंग सर्वर में अगर चार जीबी रैम एकदम यूज हो जाए तो सर्वर का क्या हालत होना है, हैंग होना है, बॉटलनेक होना है, सर्वर डाउन हो जाना है। तो उन्होंने स्वैप मेमोरी का एक कंसेप्ट लॉन्च किया। उन्होंने कहा कि आपकी जो हार्ड ड्राइव है उससे आप कुछ स्पेस निकाल के, एक पार्टीशन निकाल के और उसको एज अ स्वैप कॉन्फ़िगर आप कर देते हो। तो कल को ऐसा होगा कि मान लो मैंने आठ जीबी का स्वैप बना दिया अपनी फिजिकल हार्ड ड्राइव को यूज करके, मतलब आठ जीबी का स्वैप मतलब फिजिकल हार्ड ड्राइव में से एक आठ जीबी की साइज निकाला और उसको स्वैप टैग देके फॉर्मेट कर दिया, तो वो स्वैप की तरह काम करता है। अब क्या होगा कि कल को अगर आपका फिजिकल रैम फुल होता है, ठीक है, और आपके पास स्वैप मेमोरी है, तो फिजिकल रैम के अंदर कुछ ऐसे प्रोसेस पड़े होंगे जो स्लीप मोड में है। आपने देखा कि भाई रैम के अंदर कुछ ऐसे प्रोसेस पड़े तो जो यूज नहीं हो तो स्लीप मोड में चले जाते, राइट। या फिर कोई एग्जिस्टिंग प्रोसेस चल रहा है जो अभी यूज नहीं हो रहे, स्लीप में पड़े हुए हैं, तो एग्जिस्टिंग प्रोसेस को शिफ्ट कर देगा स्वैप हार्ड ड्राइव में, तो फिजिकल रैम में स्पेस हो जाएगा। तो नए ट्रैफिक को हैंडल करने के लिए, मतलब नया लोड को हैंडल करने के लिए कैपेबल हो गया फिर वो फिजिकल रैम। तो ये कॉन्सेप्ट था, बट ये टेम्परेरी था, उससे पता चल जाता कि आपका फिजिकल रैम अब रिप्लेस करना है क्योंकि वो स्वैप यूज करने लग गया। तो ये कंसेप्ट था linux के अंदर। तो इसने Kubernetes ने क्या बोला कि ये कंसेप्ट मेरे को समझ नहीं आता, ये मैं ऐसा नहीं करूँगा, मेरी एप्लीकेशन बहुत हाई लेवल की है, मेरे को लिए फिजिकल रैम ही चाहिए, वो स्वैप नहीं। तो ये वही कह रहा है कि भाई स्वैप मैं सपोर्ट नहीं करता हूँ, आप बंद करके रख देना। आप समझ गए बात को? है?
जी समझ गया।
तो इसलिए कहता है स्वैप बंद करो। लेकिन आगे क्या कहता है, swap has been supported sync version 1.22 and sync version 1.28।
कह रहा है यहाँ से यहाँ तक सपोर्ट करता था, लेकिन आपको एक्स्ट्रा कॉन्फ़िगरेशन करनी पड़ेगी। Swap is supported for C group version two only. The node swap features get of the kubelet beta but disable by default. ये वही कह रहा है कि देखो कुछ किया है फिर बंद कर दिया है, तो बेटर है कि आप बंद ही कर दो। फिर आगे क्या कहता है, you must disable swap if the kubelet is not properly configured to use swap, for example swap off hyphen A. कह रहा है बंद कर दो स्वैप को। फिर आगे क्या रहा है, will disable swap temporarily to make this changes persistent across reboot, makes your swap is disabled in config file like etc fstab. कह रहा है परमानेंट बंद करना तो यहाँ पे जाके बंद। फिर आगे क्या कहता है, फिर यही सारी चीजें। फिर कहता है कि आप एस linux भी बंद कर दें। तो कहने का मतलब है कि आप अगर कोर kubernetes यूज करते हैं, ओपन सोर्स kubernetes यूज करते हैं, तो क्लस्टर बनाने से पहले तो आपको इन सारी चीजों का पहले ध्यान होना चाहिए, इन सारी चीजों का ध्यान होना चाहिए। बट इन aks आपको ये सारी चीजें से कोई लेना देना नहीं है। इन aks में हमको इस सारी चीजें से लेना देना नहीं है। आपको जस्ट azure को बोलना है कि मुझे क्लस्टर बना के दो जिसमें मास्टर नोड मुझे तीन दे देना और वर्कर नोड मुझे दस दे देना। अब वो क्या करेगा, अपने आप आपको लाकर फटाफट दे देगा, आपसे नहीं पूछेगा कि भाई स्वैप बंद करूँ या ना करूँ, कुछ नहीं पूछेगा आपको। उसके बाद क्लस्टर बनाने के लिए आपको दो नेटवर्किंग करनी पड़ती है, दो नेटवर्क सेटअप करने पड़ते हैं। एक होता है फिजिकल नेटवर्क, एक होता है इनसाइड नेटवर्क। आप अगर kubernetes बनाने जा रहे हैं तो आपको ध्यान में क्या रखना है, एक होता है फिजिकल नेटवर्क सेटअप करना, एक करना इनसाइड नेटवर्क। फिजिकल नेटवर्क का मतलब इन नोड के अंदर क्या आईपी होनी चाहिए, इनमें स्विच कौन सा होना चाहिए, फायरवॉल कौन सा होना चाहिए, वीपीएन गेटवे कौन सा होना चाहिए, आईएसपी से कनेक्शन लेना, ये सारी चीजें। तो फिजिकल नेटवर्किंग जब आप करोगे तो आपको क्या चाहिए, सीआईडीआर चाहिए। क्या चाहिए, सीआईडीआर वैल्यू। और आप सबको पता है कि क्लास, अगर हम आईपी एड्रेस के क्लासेस की बात करें तो क्लास ए में जो रेंज होती है वो क्या होती है, टेन से स्टार्ट होती है, टेन डॉट, और कहाँ जाके खत्म होती है। और क्लास बी की अगर हम लोग बात करें तो इसका क्या है, सॉरी सॉरी टेन नहीं यार,
नाइन्टी वन है सर।
जीरो है।
जीरो से one twenty seven, one twenty eight से one ninety one, one ninety two से two two three,
क्लास बी की अगर हम लोग बात करें तो one twenty,
one twenty eight to one ninety one.
One ninety one, और क्लास
सी में है वन नाइन्टी टू से two two three,
one ninety two से टू टू थ्री, और क्लास डी की अगर हम लोग बात करें
टू टू फोर से two forty,
to to four से two three nine,
sorry two three nine.
क्लास ई की अगर हम लोग बात करें टू टू फोर से टू फोर जीरो से टू फाइव फाइव, ठीक है। तो इनमें से हम लोग डी तो यूज नहीं कर सकते और ई भी यूज नहीं कर सकते, राइट। ए बी सी और ए बी सी का हम लोग सा, सा, सारा कुछ यूज नहीं कर सकते, इनकी जो फ्री आईपी रेंज है वो यूज कर सकते। तो क्लास ए से अगर हम लोग देखें तो क्लास ए से हम लोग अपना प्राइवेट सेटअप बनाने के लिए, प्राइवेट डेटा सेंटर बनाने के लिए यूज कर सकते हैं क्या, ओनली ओनली हम लोग यूज कर सकते हैं क्या, ten dot zero dot zero dot zero से लेकर ten dot two fifty five dot two fifty five dot two fifty five. Nine use नहीं कर सकते, इलेवन यूज नहीं कर सकते, सिर्फ ये यूज कर सकते अपना प्राइवेट सेटअप को करने के लिए। ऐसे क्लास बी की अगर हम लोग बात करें, 172 से एक बार कंफर्म कर लेते हैं, One seventy two sixteen dot dot zero dot zero से लेकर ये क्लास सी की अगर हम लोग बात करें, ये तो बताने का मतलब ये कि अगर आप खुद का क्लस्टर सेटअप कर रहे हो kubernetes का, तो आपको ध्यान में रहना चाहिए रेंज कौन सा यूज कर रहे हो। और मान लो अगर आपने फिजिकल नेटवर्किंग सेटअप करने के लिए ये वाला रेंज आपने इस्तेमाल कर लिया, ये वाली सी I D R value आपने ले ली, कौन सी C I D R value, ten dot zero dot zero dot zero slash sixteen, तो ये सी I D R value हो गई आपकी फिजिकल नेटवर्किंग के लिए, ठीक है। इनमें आप राउटिंग करो, सबनेटिंग करोगे तो स्विच लगाओगे। अब एक नेटवर्किंग होती है इनसाइड, इनसाइड होती है। फिजिकल नेटवर्किंग अगर आप ऑन प्रमाइसेस में क्लस्टर सेटअप कर रहे हो तो फिर वही है, अगर क्लाउड में कर रहे हो तो वीपीसी। फिर बात आती है कि इनसाइड सॉफ्टवेयर लेवल की नेटवर्किंग, क्यों? क्योंकि यहाँ पर अपना डेटा सेंटर बनेगा कंटेनर का इस्तेमाल करके, तो यहाँ पे आपको अपनी नेटवर्किंग करनी पड़ेगी। उस नेटवर्किंग को कहते हैं लोग एसडीएन, सॉफ्टवेयर डिफाइंड नेटवर्किंग। क्या कहते हैं? SDN, software defined networking. सुना है नाम पहले कभी इसका किसी ने? हाँ जी, किसी ने सुना है?
No sir. No sir.
तो आप लोगों को मैं आपको बता दूँ कि आप लोगों को इतना तो पता होगा कि मार्केट से फिजिकल नेटवर्किंग की जॉब खत्म हो गई है मोस्टली। क्या मैं गलत बोल रहा हूं?
बिल्कुल सर।
रीजन क्या है? सॉफ्टवेयर नेटवर्किंग आने का ही मेन रीजन है। आज कोर लेवल पे तो आज हो रही है फिजिकल नेटवर्किंग, बट जॉब खत्म हो गई है, वैकेंसियां कम आती हैं। क्यों वैकेंसियां कम आती हैं? रीजन ये है कि फिजिकल नेटवर्किंग किसने छीन लिया? क्लाउड कंप्यूटिंग वालों ने। पहले फिजिकल नेटवर्किंग करने में माथा पच्ची हो जाती थी, आज क्लाउड में वीपीसी बनाने में मुझे बता दीजिए जरा कितना टाइम लगता है। आज आप कोई राउटिंग करना है तो आपको राउटर कॉन्फ़िगर करना पड़ रहा है क्या? नहीं, आप व्यू क्लिक करते हो वहां पे राउट टेबल मिल जाता है, रूट डिफाइन करते हो, काम करके निकल जाते हो। पहले फायरवॉल कॉन्फ़िगर करने में माथा पच्ची हो जाती कि फायरवॉल खरीदा, फिर ये किया, टेबल बनाया, वो क्या। आज रेडी टू मूव इनके फायरवॉल मिलते हैं और उसमें आप कर लेते हो सब। सॉफ्टवेयर डिफाइंड नेटवर्किंग मार्केट में आ गया, जिसमें डेवलपर ने पहले ही सब कुछ डिफाइन कर दिया कि ये किस तरीके से वर्क करेगा। आपको जस्ट कहा कि आप जैसे एक सॉफ्टवेयर लोड करते हो ऐसे ही सॉफ्टवेयर डिफाइंड नेटवर्किंग को लोड कर दो, ये अपने आप राउटर क्रिएट कर देगा, अपने आप स्विच क्रिएट कर देगा, अपने अंदर अपने आप राउटिंग कर देगा, अपने आप फायरवॉल दे देगा, सब कुछ दे देगा। तो आप मुझे बताओ, आप क्लस्टर बना तो रहे हो, लेकिन क्या आप अपने डायरेक्ट कंप्यूट में, डायरेक्ट ऑपरेटिंग सिस्टम में अपनी एप्लीकेशन लोड करोगे क्या? नहीं। आप कहाँ लोड करोगे? कंटेनर के अंदर। तो यहाँ पर कंटेनर एक कंप्यूटर है। हालांकि kubernetes में सिंगल कंटेनर नहीं होता, कंटेनर के ऊपर एक वर्चुअल लेयर होती है जिसको पॉड कहते हैं। तो पॉड क्या है? अपने आप में कंप्यूटर है।
तो कंप्यूटर्स है पॉड, तो यहाँ पर एक हजार पॉड्स चल रहे हैं पूरे क्लस्टर के अंदर, दो हजार पॉड्स चल रहे हैं, तीन हजार पॉड्स चल रहे हैं आपके, मतलब तीन हजार कंप्यूटर्स चल रहे हैं। तो उन तीन हजार पॉड के लिए आईपी तो चाहिए, तीन हजार पॉड को कंट्रोल करने के लिए फायरवॉल तो चाहिए, तीन हजार पॉड को, अब कुछ पॉड इधर है कुछ इधर है, तो इधर के पॉड इधर कैसे बात करें, राउटिंग चाहिए, स्विचेस चाहिए कनेक्ट होने के लिए, सब कुछ चाहिए। जैसे फिजिकल नेटवर्किंग में चाहिए होता था, ऐसे यहाँ पर पॉड्स के लिए सब कुछ चाहिए, पूरी नेटवर्किंग चाहिए। तो पूरी नेटवर्किंग कैसे करोगे? तो इन्होंने सॉफ्टवेयर डिफाइंड नेटवर्क लॉन्च कर दिया, कहा ये सॉफ्टवेयर डिफाइंड नेटवर्क यूज करो, कुछ करने की जरूरत नहीं है, सब कुछ अपने आप ये बना देगा, बस आप अंडरस्टैंडिंग रखो। तो आप अपने लेवल का क्लस्टर बनाते हो तो आपको सॉफ्टवेयर डिफाइंड नेटवर्किंग यहाँ पे पहले से सेटअप करनी पड़ेगी। समझ आई? उसके बाद, उसके बाद इतने में काम नहीं होगा, काम और क्या होगा? अब काम क्या होगा कि आपको ये क्लस्टर, ये नोड, ये नोड, ये नोड, ये नोड, ये सारे आपके क्लस्टर के नोड है। मान लो आपने डिसीजन लिया कि ये दो नोड को हम लोग मास्टर बनाएंगे और बाकी को हम लोग वर्कर बनाएंगे, अच्छी बात है। लेकिन ये सारे नोड आपस में कम्युनिकेट कैसे करेंगे? कम्युनिकेशन करने के लिए आप ऑथेंटिकेशन मेथड क्या यूज करोगे? तो मान लो आपने ऑथेंटिकेशन मेथड यूज किया कि हम सर्टिफिकेट यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? सर्टिफिकेट, एसएसएल सर्टिफिकेट का इस्तेमाल करेंगे। तो आपको पहले सीए से सर्टिफिकेट क्रिएट करना होगा। पहले आप सर्टिफिकेट क्रिएट करोगे, फिर सीए के थ्रू साइन कराओगे, फिर हर नोड के लिए आप सर्टिफिकेट जनरेट करोगे, फिर वो सर्टिफिकेट को इंजेक्ट करोगे, फिर वो सर्टिफिकेट के थ्रू आपस में कम्युनिकेट होंगे, क्योंकि सिक्योरिटी यही होती है। फिर वो सर्टिफिकेट 365 डेज के बाद एक्सपायर्ड हो जाएगा, तो रिन्यू आपको करना है। फिर उसके बाद मास्टर नोड जिसको आप बनाओगे, मास्टर नोड में आपको कुछ कंपोनेंट्स लोड करने पड़ेंगे जिसकी वजह से वो मास्टर नोड बनाएगा। जैसे एपीआई सर्वर आपको कॉन्फ़िगरेशन करनी पड़ेगी, आपको अपना डेटाबेस सेटअप यहाँ पे करना पड़ेगा, आपको शेड्यूलर यहाँ पर सेटअप करना पड़ेगा, आपको कंट्रोलर मैनेजर यहाँ पे सेटअप करना पड़ेगा, आपको क्यू प्रॉक्सी यहाँ पे सेटअप करना पड़ेगा, आपको कोर डीएनएस यहाँ पे सेटअप करना पड़ेगा, आपको क्यूबलेट यहाँ पर सेटअप करना पड़ेगा, आपको एक कंटेनराइजेशन के लिए कोई टेक्नोलॉजी डॉकर यहाँ पे इंस्टॉल करनी पड़ेगी। और ये सारे कंपोनेंट्स को भी आपस में इंटीग्रेट करना पड़ेगा, और ये सारे कंपोनेंट्स को भी आपस में इंटीग्रेट के लिए इनके भी सर्टिफिकेट आपको लगेंगे। तो ये सारी चीजें भी आपको पूरी सेटअप करनी पड़ेगी। ये मास्टर नोड है, आप चाहते हो ये मास्टर नोड डाउन हो जाए तो क्या होगा, तो ये सारा सेटअप आप यहाँ पे भी करोगे। फिर इनके ऊपर आप एक नोड लगाओगे जिस पे आप एच ए प्रॉक्सी कॉन्फ़िगर करोगे जो मास्टर नोड की बैलेंसिंग करेगा। फिर आप ये सारी चीजें वर्कर नोड पे लॉन्च करोगे। हालांकि API server, database, scheduler, controller ये वर्कर नोड पे तो नहीं डालोगे, लेकिन क्यूब प्रॉक्सी हो गया, क्यूबलेट हो गया, डॉकर, ये सारे वर्कर नोड पे भी डालोगे।
समझ आ रही मेरी बात यहाँ पर? बट
एक, एक क्वेश्चन है,
हाँ बोलो।
ये तो हम क्यूबेडियम इनिट करते हैं तो ये हो जाता है, तो, तो हमें नहीं करना पड़ता है कि सर्वर किसी अलग इनिट कमांड तो टेक केयर करते हैं इसका।
हाँ। हम्म।
और दूसरा मेरा ये डाउट कि जैसा बता रहे हैं कि दो मास्टर नोड बनना है, तो अब एपीआई सर्वर एक पे रहेगा या दो पे रहेगा?
हम्म। हम्म। क्या?
जैसे मेरे पास दो मास्टर नोड है Kubernetes क्लस्टर में, तो जैसे ईटीसीडी डाटाबेस हुआ, अ, वो कैसे मीन्स दो दो रहेंगे हर हर नोड पे, हर नोड पे रहेंगे या फिर एक नोड पे ईटीसीडी, एक नोड पे एपीआई सर्वर और एक नोड पे कंट्रोलर, ये कैसे काम करता है?
हम्म। हम्म। दो दो रहेंगे। देखो क्यूबेडियम जो आप करते हो ना, क्यूबेडियम तो एक स्क्रिप्ट है। क्यूबेडियम क्या है? एक स्क्रिप्ट है। क्यूबेडियम आपका एक स्क्रिप्ट है जिसको आप रन कर देते हो तो ये सारे कंपोनेंट्स रेडी हो जाते हैं। बट आपका ये देखिए अगर हम लोग तो दो मास्टर नोड थोड़ी आप ले रहे हो, एक ही ले रहे हो। लेकिन जब दो मास्टर नोड की बात आती है तो उस केस में हम क्यूबेडियम के थ्रू इंस्टॉलेशन नहीं करते हैं, हम हार्डवेयर मोड के थ्रू इंस्टॉलेशन करते हैं। क्या करते हैं? हार्डवेयर। तो हार्डवेयर मोड में फिर हमारा क्यूबेडियम नहीं चलता। फिर हमें क्या करना पड़ता है, सारे कंपोनेंट्स के लिए हमें सर्टिफिकेट मैनुअल बनानी पड़ेगी, उनको सिग्नेचर करना पड़ेगा, सारी सर्टिफिकेट यहाँ पे इंजेक्ट करना पड़ेगा, अपनी एपीआई नाम की सर्विस खुद बनानी पड़ेगी, डेटा नाम बेस नाम की सर्विस खुद बनानी पड़ेगी, फिर एपीआई से डेटाबेस इंटीग्रेट खुद करना पड़ेगा, शेड्यूलर खुद बनाना पड़ेगा, इंटीग्रेशन खुद करना पड़ेगा। ये एपीआई इधर भी बनाओगे, इधर भी बनाओगे, डेटाबेस इधर भी बनाओगे, इधर भी बनाओगे, शेड्यूलर इधर भी, इधर भी, सब कुछ इधर मैनुअल सब कुछ करोगे। और ये सारी चीजें आपकी सिस्टम डी के अंदर होंगी, वो ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर लोड करोगे। फिर ऊपर एक नोड लोगे जिसपे एच ए प्रॉक्सी कॉन्फ़िगर करोगे, फिर दोनों को मैप्ड करोगे, फिर आप कहोगे एपीआई में आने वाली ट्रैफिक डायरेक्ट नोड पे ना आए, इस एच ए प्रॉक्सी सर्वर पे आए, और ये ट्रैफिक को भेजेगा, एक इधर भेजेगा, एक इधर भेजेगा, और इन सबका स्टोरेज सेम रख के डेटाबेस का स्टोरेज सेम रखोगे। तो ये सारी चीजें आपको करनी पड़ेंगी। समझ पा रहे हैं बात को? अभी तो उन्होंने एक स्क्रिप्ट दे दिया क्यूबेडियम, कहा कि आप प्रैक्टिस पर्पज के लिए इतना माथा पच्ची क्यों कर रहे हैं, क्यूबेडियम आप स्क्रिप्ट रन कर दो, सब कुछ अपने आप रेडी हो जाएगा। But in industry open source के तौर पे यूज करना है तो आपको सब कुछ मैनुअल करना पड़ेगा। समझ आ गया मेरी बात यहाँ पे?
इंडस्ट्री में क्यूबेडियम नॉट, मतलब यूज नहीं करते।
बिल्कुल।
सर मेरा एक डाउट था।
अगर आप ओपन सोर्स सेटअप कर रहे हो अपने ऑन प्रमाइसेस में तो हाँ बोलो।
हाँ जी। सर मेरा एक डाउट था, जैसे डॉकर है, डॉकर के अंदर हम कंटेनर वगैरह इंस्टॉल करते हैं, क्रिएट करते हैं, इमेज उठाते हैं, पुल करते हैं, है ना?
हाँ। हम्म। हम्म।
तो इसके अंदर जैसे डॉ- ये kubernetes है सर जो आप बता रहे थे, इसमें डॉकर इंस्टॉल करना पड़ता है सर ये कंटेनर?
राइट, बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपने पूछा। देखो जरूरी नहीं है कि डॉकर चाहिए। देखो एंड ऑफ आपकी एप्लीकेशन कहाँ चलेगी? कंटेनर के अंदर। कहाँ चलेगी?
कंटेनर के अंदर।
कंटेनर के अंदर चलेगी। तो एक कंटेनर टेक्नोलॉजी आपके पास होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि कंटेनर kubernetes क्या कर रहा है? कंटेनर को मैनेज कर रहा है। तो अगर कंटेनर टेक्नोलॉजी नहीं रहेगी तो मैनेज किसको करेगा? kubernetes आपको कंटेनराइजेशन टेक्नोलॉजी थोड़ी दे रहा है। तो आपके पास एक कंटेनराइजेशन होना चाहिए, या तो आप डॉकर ले लो या पॉडमैन ले लो या कुछ भी ले सकते हो।
ओके।
समझ आ रही है? दूसरी चीज कि आपको मान लो कंटेनराइजेशन टेक्नोलॉजी मुझे चाहिए, तो कंटेनर कंटेनराइजेशन टेक्नोलॉजी के लिए मान लो मैंने डॉकर इस्तेमाल किया, तो मुझे डॉकर कहाँ कहाँ चाहिए और कहाँ कहाँ नहीं चाहिए।
हाँ जी सर।
आपको बस डॉकर लोड कर देना बस, बाकी और कुछ नहीं करना। बाकी kubernetes खुद ही, kubernetes को आप बताओगे ना कि ये एप्लीकेशन मुझे लॉन्च करके दे दे, तो उस एप्लीकेशन के लिए आपका जो क्यूबलेट नाम की सर्विस है वो खुद ही सब कुछ कर देता है। वो खुद ही ऑर्डर दे देगा डॉकर को कि भाई आप एक कंटेनर बना के दो, उस पर ये एप्लीकेशन डालनी है, बस उतना ही काम है डॉकर का। बाकी आपको डॉकर लेवल पे कुछ काम नहीं है यहाँ पे।
और ये पॉड, पॉड में और इसमें डॉकर में क्या डिफरेंस है सर?
किस पे?
पॉड और डॉकर जो आप बता रहे थे ना सर, कंटेनर के लिए पॉड या डॉकर करता है,
पॉड और डॉकर पे डिफरेंस, पॉड एक अलग सर्विस है, डॉकर एक अलग है।
मतलब दोनों कंटेनर है ना सर ये पॉड एंड डॉकर?
नहीं नहीं, देखो क्या होता है, आपने क्लस्टर सेटअप कर लिया, ठीक है। अब मेरे पास एक जावा की एप्लीकेशन है, फ्रंट एंड, ठीक है। मेरे पास क्या है? जावा की फ्रंट एंड एप्लीकेशन। अब मुझे ये लोड करना है, मुझे डिप्लॉय करना है, तो डिप्लॉय कहाँ होगा ये? जावा की एप्लीकेशन डिप्लॉय कहाँ होगी? या तो आप दुकान से कंप्यूटर खरीद लो, वहाँ कर लो, या आप aws से वीएम ले लो, वहाँ कर लो।
ठीक है, या आप क्या ले लो, कंटेनर ले लो, वहाँ कर लो। यही तीन तरीका है, और कोई तरीका है तो बता दो मुझे। नहीं है, ठीक है।
समझ गया।
अब मान लो मैंने दुकान से कंप्यूटर खरीदा और यहाँ पे कर लिया, दुकान से मैंने कंप्यूटर खरीदा और यहाँ पे कर लिया, बहुत बढ़िया चलेगा। लेकिन अगर इस कंप्यूटर पे जो लोड है वो कित कहाँ तक हैंडल कर पाएगा? Hundred percent. अगर हंड्रेड परसेंट इस कंप्यूटर पे लोड आ गया तो ये एक भी ट्रैफिक फिर हैंडल नहीं कर पाएगा, राइट?
Right sir.
तो आप चाहते हो कि मैं इसको हाई अवेलेबल बना के रखूँ कि इस पे अगर हंड्रेड परसेंट लोड चला भी जाए तो तो भी मेरी वेबसाइट डाउन ना हो, इस पे चलने वाली एप्लीकेशन डाउन ना हो, तब भी ये कस्टमर की ट्रैफिक को हैंडल कर पाए। तो क्या करोगे? फिर वही वाली बात आ जाती है कि दो दो कंप्यूटर रखो, दोनों में एप्लीकेशन डालो, ऊपर लोड बैलेंसर रखो, ऑटो स्केलिंग रखो, ट्रैफिक डिस्ट्रीब्यूशन रखो। तो ये सब जो आप करते हो ये सब क्या है? ये सब एक वर्क स्टेशन मैनेजमेंट का पार्ट है। मतलब आप अपना वर्क सिस्टम को हाई अवेलेबल के लिए मैनेज कर रहे हो, सेटअप कर रहे हो, राइट?
राइट।
आप अपनी एप्लीकेशन aws पे डिप्लॉय करते हो तो aws भी कहता है कि हाई अवेलेबिलिटी के लिए ऑटो स्केलिंग ले ले, लोड बैलेंसर ले ले, ये सब बोलता है। तो ये सब क्या है? वर्क स्टेशन मैनेजमेंट का पार्ट है कि आप अपने वर्क स्टेशन को मैनेज इस तरीके से कर रहे हो कि एक चीजें डाउन होंगी तो भी वो हम आप आपका वेबसाइट या आपके एप्लीकेशन डाउन मोड में नहीं जा रहा, राइट? आपके कस्टमर को कभी भी डाउन नहीं दिखने वाला, क्लियर? अब ये एप्लीकेशन अगर आप कंटेनर पे डालोगे तो यहाँ पे वर्क स्टेशन मैनेजमेंट कहाँ है? यहाँ पे वर्क स्टेशन मैनेजमेंट कहाँ है? यहाँ पे थोड़ी आपके फिजिकल स्विच मैनेज करते हैं, यहाँ पे फिजिकल लोड बैलेंसर थोड़ी मैनेज करेगा। यहाँ पे aws की ऑटो स्केलिंग थोड़ी चलेगी, यहाँ पे aws का लोड बैलेंसर थोड़ी चलेगा कंटेनर के लिए। आपने तो कंटेनर पे डिप्लॉय की ना, कंटेनर की हाई अवेलेबिलिटी चाहिए कि कल कोई कंटेनर डाउन हो जाए तो दूसरा कंटेनर खड़ा हो जाए एकदम से, या नंबर ऑफ कंटेनर रखो और लोड बैलेंसर रखो। तो यहाँ पर ही सब कौन काम करेगा? यहाँ पे सब काम करने के लिए Kubernetes आई मार्केट में, Kubernetes करेगा। तो Kubernetes का काम ये नहीं है कि कंटेनर बनाना, ध्यान रखना। Kubernetes का काम है कि कंटेनर बन जाने के बाद उसकी मैनेजमेंट करनी है, उसकी हाई अवेलेबिलिटी हैंडल करनी है। तो डॉकर का अपना अलग रोल है, डॉकर कंटेनर ला के दे रहा है, उसको मैनेज कर रहा है Kubernetes. तो आपके पास डॉकर ही नहीं रहेगा तो कंटेनर कहाँ बनेगा? जब कंटेनर नहीं रहेगा तो Kubernetes का क्या काम है? अब डॉकर क्या है? डॉकर एक कंपनी है जो कंटेनर टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करती है। डॉकर जैसे और भी बहुत सारी कंपनी है।
डॉकर जैसे और भी बहुत सारी कंपनी है, जैसे क्लाउड कंप्यूटिंग क्या एक टेक्नोलॉजी है, इस टेक्नोलॉजी को कौन देता है? aws देती है, azure देती है, गूगल देती है, अलीबाबा देती है, बहुत सारी 360 प्लस आप देखोगे इतने सारे क्लाउड प्रोवाइडर बैठे हुए हैं जो आपको कंप्यूटिंग की सर्विस ऑनलाइन दे दे रहे हैं। ऐसे ही कंटेनर की टेक्नोलॉजी कौन दे रहा है? डॉकर के साथ बहुत सारी कंपनियाँ देख रही हैं। यहाँ पे अगर आप देखें, यहाँ गूगल आके लिखे कि डॉकर अल्टरनेटिव, ये देखो कह रहे डॉकर आपको क्या कहता है, कंटेनराइजेशन देता है ना, कह रहा पॉडमन भी दे रहा है, कंटेनर डी भी दे रहा है, ये एल एक्स सी कौन आ गया ये भी दे रहा है, रन सी भी दे रहा है, रांचर भी दे रहा है, Kubernetes भी अपना दे रहा है, रेड हैट भी अपना दे रहा है। समझ गए?
ठीक।
तो आप जब जावा की एप्लीकेशन डिप्लॉयमेंट मारोगे तो बनेगा बैकएंड में कंटेनर ही, लेकिन उस कंटेनर को मैनेज करने के लिए प्रॉपर हाई अवेलेबिलिटी रखने के लिए टॉप ऑफ Kubernetes रहेगा। तो जब आप ओनली डॉकर आप यूज करते हो तो फिर आप ओनली डॉकर को ऑर्डर देते हो कि यार ये एप्लीकेशन डिप्लॉय कर दो कंटेनर पे। लेकिन जब आप Kubernetes यूज करते हो तब आप डॉकर को ऑर्डर नहीं देते हो, तब आप Kubernetes के अकॉर्डिंग चलते हो। तो Kubernetes फिर आपकी चीजें सेटअप करवाता है सब बैकएंड। तो अगर हम लोग देखें, अगर हम लोग क्यूबएडीएम स्क्रिप्ट का इस्तेमाल करके क्लस्टर सेटअप कर रहे हैं तो हमें मास्टर नोड में डॉकर चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि ये सारे कंपोनेंट्स हमारे कंटेनर पर जाके बनते हैं। लेकिन हम अगर हार्डवेयर मोड से सेटअप कर रहे हैं तो हमें मास्टर नोड पे डॉकर नहीं चाहिए, क्योंकि ये सारे जो कंपोनेंट्स हैं वो कंटेनर पे नहीं बनते हैं, वो आपके सिस्टम डी में बनते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम पे डायरेक्ट इंस्टॉल होते हैं। तो फिर आपको यहाँ पर कंटेनर डॉकर नहीं चाहिए। लेकिन आप जब एप्लीकेशन डिप्लॉयमेंट अपनी करोगे तो उसके लिए तो आपको कंटेनर चाहिए, तो वर्कर नोड पे फिर आपको कंटेनर रिक्वायर्ड है एवरी टाइम। समझ आ गई?
यस।
अब समझने वाली बात यहाँ पर यह है कि अगर आप aks यूज करोगे तो क्या नहीं करना पड़ेगा। aks यूज करोगे तो भाई साहब आपको ये मास्टर नोड की टेंशन नहीं लेनी, ये कंपोनेंट्स आपको लोड नहीं करनी, आपको टेंशन नहीं लेनी, डॉकर चाहिए नहीं चाहिए, कुछ नहीं करनी आपको। ये बेनिफिट हो गया aks पे आने के बाद। समझ आ गई?
Yes sir.
उसके बाद इतना ही नहीं रहता सर, इतना ही नहीं रहता। आपने मान लो अपने अपने लेवल पे Kubernetes सेटअप कर लिया, अब आप चाहते हो कि यार इस क्लस्टर के अंदर एक हजार पॉड चल रहे हैं, अब उन एक हजार पॉड की मॉनिटरिंग करनी है। क्या करनी है? उन एक हजार पॉड की मॉनिटरिंग करनी है आपको कि यार उसकी मैट्रिक्स चाहिए, क्योंकि पॉड की मॉनिटरिंग करोगे तभी तो पता लगेगा ना कौन पॉड कितना यूज कर रहा है कितना नहीं कर रहा। हाँ जी, तभी लगेगा ना। तो अब क्या करना होगा, तब आपकी कंपनी क्या करेगी, क्लस्टर के अंदर दो मशीनें और नेहरू प्लेस से खरीदेगी या अपने दुकान से खरीदेगी कहीं से भी, या aws में तो aws से लेगी, और इन दो नोड के अंदर मॉनिटरिंग सर्विस सेटअप करेगी, प्रोमेथियस, ग्राफाना। और उन मॉनिटरिंग सर्विस कॉन्फ़िगर करने के बाद उन मॉनिटरिंग सर्विस के थ्रू क्लस्टर के अंदर चल रहे पॉड को मॉनिटरिंग करेगी। इसका मतलब Kubernetes में आपको एक और मैन पावर डिपेंडेंट काम करना पड़ेगा, मॉनिटरिंग सेटअप करना पड़ेगा। लेकिन इन aks नो नीड। क्या बोलता है, आप कहां भाग रहे हो, आप जब बताओ मॉनिटर करना है, आप फ्यू क्लिक करोगे आपके लिए क्लस्टर बना के मॉनिटरिंग सर्विस फट से रेडी करके दे देगा। बट ओपन सोर्स में सेटअप करना है, फिर मेंटेनेंस करना है, फिर आगे मैन पावर दो रखना है इसके लिए कि दो लोग मॉनिटरिंग देख रहे हैं। नेक्स्ट, कल को ऐसा होता है कि ठीक है आपने क्लस्टर सेटअप कर दिया, अब आपके डेवलपर्स डेवलपमेंट कर रहे हैं और गिटहब में अपलोड कर रहे हैं, और हम चाहते हैं कि वो गिटहब के बाद उसकी कंपाइलिंग होने वाली है, बिल्ड होगा वो टूल, फिर टेस्ट होगा, हमारी वो सीआईसीडी सेटअप अलग अलग चल रहा है। मैं चाहता हूं कि अपनी सीआईसीडी के साथ इस क्लस्टर को इंटीग्रेट कर दूं, तो फिर आपको अपने लेवल पे सेटअप फिर करना पड़ेगा कि सीआईसीडी के साथ इंटीग्रेट करना पड़ेगा। बट इन aks कह रहा कहां भाग रहे हो, फ्यू क्लिक करो, गिटऑप्स नाम का एक टूल होता है जो आपको इंटीग्रेट करके दे देगा आपके सीआईसीडी के साथ। तो वहां डेवलपर आपके कमिट करेंगे, यहाँ पे पाइपलाइन चलेगी और सीधे क्लस्टर पे आके डिप्लॉय हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट, Kubernetes कहता है कि मैं यार टोटल कमांड लाइन बेस हूं, बट बहुत सी कंपनी ऐसी होती है जो कहती है कि यार मेरे को ना इसका ग्राफिकल पॉइंट चाहिए, क्योंकि कंपनी ऐसी होती है कि बैकएंड में सारी सेटअप तो करा लेती है, बट उनके कुछ ऐसे एम्प्लॉयज होते हैं जो डेली बेसिस के जॉब होते हैं, तो वो लोग कहते हैं कि इनके लिए यार ग्राफिकल सिस्टम बना के दे दो, ये फ्यू बटन क्लिक करके अपनी चीजें कर लिया करेंगे, आपको परेशान नहीं करेंगे। तो इसका मतलब थर्ड पार्टी सर्विस इंटीग्रेट करके आपको Kubernetes का ग्राफिकल लॉन्च करना पड़ेगा। फिर मैन पावर डिपेंडेंट, फिर मैन पावर रखो। aks कहता है कहाँ भाग रहे हो, फिर क्लिक करो, ग्राफिकल फीचर्स आपको मिल जाएंगे। क्यों मिल जाएंगे? कि क्योंकि आपकी जगह हम करके देंगे आपको। समझ आ रही है मेरी बात यहाँ पर या नहीं?
उसके बाद ओपन सोर्स Kubernetes में अब देखो क्लस्टर के अंदर आपको बाहर से आने वाली ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए, इंटरनेट से जो ट्रैफिक आएगी उसको कंट्रोल करने के लिए आपको इंग्रेस कंट्रोलर सेटअप करना पड़ता है। तो इंग्रेस कंट्रोलर के लिए फिर आप इंग्रेस नोड रखो, मतलब दो तीन नोड खरीदो, उन दो नोड में इंग्रेस सेटअप करो, फिर उस पर कॉन्फ़िगरेशन करो कि बाहर से आने वाली ट्रैफिक यहाँ से कंट्रोल हो। तो मतलब आपको इंग्रेस कंट्रोलर सेटअप करना पड़ेगा, मतलब Kubernetes के अंदर लोड बैलेंसर सॉफ्टवेयर बेस। तो फिर आपकी मैन पावर डिपेंडेंट, तो उसको सेटअप करो, फिर उसको मेंटेनेंस करो, दो तीन चार मैन पावर और लग जाएँगे। इन एक कह रहा फ्यू क्लिक करो, इंग्रेस कंट्रोलर सेटअप मैं आपको रेडी करके दे दूँगा, कभी डाउन भी नहीं होने वाला। आप जस्ट कॉन्फ़िगर कर लेना अपने यूज के हिसाब से। समझ आ रही है?
Yes sir.
उसके बाद इन ओपन सोर्स में अब आप ठीक है भाई पॉड वॉड आपको सब मिल गया, अब स्टोरेज की स्टोरेज भी तो चाहिए आपको, स्टोरेज चाहिए ना कि भाई आपकी एप्लीकेशन चलेगी तो पॉड कौन से स्टोर से कनेक्ट होगा, डेटाबेस होगा कौन से स्टोरेज से कनेक्ट होगा। तो फिर वही है कि आप दो चार नोड और रखो, फिर अपना स्टोरेज सेटअप करो, फिर जाके आप स्टोरेज यूज करोगे। इन एक यस फ्यू क्लिक करो, आपको स्टोरेज मिल जाएगी। फिर उसके बाद आपके इंजीनियर्स इन सर्वर को एक्सेस करेंगे, इन सर्वर को एक्सेस करने के लिए उनको ऑथेंटिकेशन सर्वर चाहिए, जैसे एडी होता है, यहाँ पे फ्यू क्लिक करो एडी सर्वर आपको मिल जाएगा। फिर उसके बाद इन ओपन सोर्स कल को ये पाँच नोड का जो क्लस्टर है, अब पाँच के पाँच नोड में लोड फुल हो गया, अब आप चाहते हो यार और नोड लगाना है, तो फिर वही है कि नोड लाओ, फिर वापस ओएस डालो, फिर कंपोनेंट्स डालो, फिर उसको मास्टर नोड के साथ इंटीग्रेट करो, फिर man power dependent. In AKS कह रहा आप परेशान परेशान क्यों हो रहे हो, आप ऑटो स्केलिंग सेट कर दो, बस लोड बढ़ेगा पाँच मास्टर नोड में मैं पाँच अपने आप लेके आ जाऊँगा। तो मोटा मोटिव क्या समझ आ रहा है यहाँ पर, मोटा मोटिव ये समझने को मिल रहा है कि जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल का जो काम है वो सारा काम क्यों azure वाले कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर की सारे काम azure वाले कर रहे हैं। आपको बस फोकस करना है अपने गोल के साथ। गोल का मतलब क्या हुआ? गोल का मतलब हुआ आप अपने डेवलपमेंट में फोकस करिए और डेवलपमेंट को डिप्लॉयमेंट में फोकस करिए, बस। कि डेवलपर डेवलपमेंट कर दे, आप फ्रंट एंड बना दीजिए, बैक एंड बना दीजिए, डेटाबेस बना दीजिए, चीजें चलती रहेंगी। कल को न्यू एप्लीकेशन आनी है तो न्यू अपग्रेडेशन कैसे करनी है वो फोकस करिए। आप इन चीजों में मत भागिए कि क्लस्टर कैसे सेटअप करना है, क्लस्टर का नोड खराब हो गया तो क्या करना है, ग्राफिकल के लिए क्लस्टर क्या करना है, मॉनिटरिंग के लिए क्या करना है, इंग्रेस कंट्रोलर कैसे सेटअप करना है, कुछ टेंशन नहीं लेनी है आपको। आप जस्ट अपने गोल की तरफ फोकस करिए। इसीलिए मार्केट में aks बूम पर है।
बात घुमा फिरा के उतनी ही हो गई कि आप अपने हाई मैन पावर रखते थे तो उनको पेमेंट देते थे और कोई कंफर्मेशन भी नहीं होती थी कि परफेक्ट टाइम पे रिजोल्यूशन मिलेगा। बट यहाँ पर आपकी इंफ्रास्ट्रक्चर की सारी प्रॉब्लम इन्होंने ले ली है। समझ आ गई? हाँ जी।
यस सर, क्लियर। सर मेरा एक क्वेश्चन था, जैसे प्रोजेक्ट वगैरह आते हैं, जैसे आपने बताया aks और अ, अपना linux पे हम करते हैं, ठीक है सर।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर कॉस्ट डिफरेंस में अगर आती है तो हमारा जो ओपन सोर्स वाले में ज़्यादा चीपर रहता है azure पे या aks में रहता है इसमें, अगर कॉस्टिंग की जैसे कस्टमर को क्वेश्चन है।
देखो कॉस्टिंग की अगर मैं बात करूँ, ठीक है,
हाँ जी,
तो अगर आपका मान लो घुमा फिरा के डिपेंड करता है कि आपका वर्किंग स्टाइल क्या है। जैसे मान लो आप ओपन सोर्स पे चले गए, ठीक है,
हाँ,
तो ओपन सोर्स में अगर आप चले गए तो वहाँ पे आपको ना high paid salary man power रखनी पड़ेगी।
ठीक है।
वहाँ पे आपको क्या करनी पड़ेगी, high paid man power salary आप वाले बंदे आपको रखने पड़ेंगे। फिर आपको सारे इंफ्रास्ट्रक्चर, अपफ्रंट कॉस्ट सब कुछ आपका लगेगा। तो कॉस्ट वहाँ पर ज्यादा आता है, यहाँ पर कम आता है।
बिल्कुल, क्योंकि devops में सैलरी ज्यादा ही इतने ट्वेंटी प्लस जो भी आप बता रहे हो।
यहाँ पर यहाँ पर देखो क्या है, यहाँ पे इन काम को devops इंजीनियर ही कर देगा, है ना। जो आपने devops बंदे रखे हैं जिस सैलरी पे, ये वही कर देगा। लेकिन वहाँ पर देखो तो devops का बंदा नहीं करेगा, वहाँ पे डेडिकेट kubernetes के बंदे होंगे, ठीक है, जो उनमें एक्सपर्टीज होगा उन, उनको उसके ऊपर, जिनको ऑलरेडी दो साल तीन साल का kubernetes पे या devops पे एक्सपीरियंस होने के बाद वो kubernetes पे ज्वाइन कर रहे होंगे। फिर वो high paid man power salary वाले बंदे होंगे। वहाँ पे कॉस्ट ज्यादा होता है, यहाँ पे कॉस्ट कम होगा।
तो
और फिर सिर्फ कॉस्ट मैटर नहीं करता ना, फिर फ्लेक्सिबिलिटी भी तो मैटर करती है। आप ये भी देखो, फ्लेक्सिबिलिटी भी तो मैटर करती है ना,
करेक्ट।
कि भाई लोड बढ़ गया तो आप सर्वर कौन लगाएगा, कैसे लगाओगे, उतनी जल्दी लगा पाओगे नहीं लगा पाओगे। यहाँ पे तो सब ऑटोमेशन मिल रहा है। फिर सर्टिफिकेट रिन्यू करनी है, फिर उसके बाद इंग्रेस सेटअप करना है। तो आप मेरे को मान लो मेरे को एक एप्लीकेशन आ गई, उसके लिए इंग्रेस सेटअप करना है, तो एकदम से थोड़ी कर पाओगे आप, एक दो दिन लोगे। यहाँ पे तो सेटअप मिल रहा है,
यस, इजीली मैनेजेबल है यहाँ पे।
इजीली मैनेजेबल है, हर चीज मैनेज azure कंपनी कर रही है,
सपोर्ट भी बैकएंड से मिलेगा इसमें अगर कुछ भी इशू है तो।
सपोर्ट भी बैकएंड से मिलेगा।
सर इसमें कुछ कॉन्स भी है क्या?
क्या?
कुछ कॉन्स प्रोस एंड लाइफ हम लोग खाली पॉजिटिव देखे, कुछ नेगेटिव भी है क्या?
अच्छा, नेगेटिव देखना है। क्या कह रहे हो, नेगेटिव चाहिए?
हाँ मतलब कुछ कॉन्स जैसे कि कुछ कंपैटिबिलिटी इशू और कुछ like security issue anything.
Sir negative तो नहीं है, ठीक है, बट वो एक बहम वाली बात हो जाती है बस, कि आपकी चीजें आपके घर पे नहीं है बस, बाकी नेगेटिव कुछ भी नहीं है। बस यही है कि कल को अगर कुछ होता है तो एक्चुअल में चीजें तो देखो उनके पास है, वो as a documentation as a legal कह रहे हैं कि ठीक है भाई ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता है। वैसे ही बात हो गई नहीं सर कि देखो आप अपना पैसा अपने घर पे रख रहे हो या सरकार के पास रख रहे हो,
हाँ करेक्ट। बराबर वही वाली बात है।
वही वाली बात है, बाकी और कुछ भी नहीं है। सरकार भी कहती है कि आप बैंक में रखो सब सेफ है, ठीक है, लेकिन एक टाइम को ये भी आता है कि आप बैंक में एक करोड़ रुपए रखो, लेकिन बैंक की पॉलिसी क्या होती है कि अगर बैंक में कुछ नेचुरल डिजास्टर आती है तो आपको रिकवरी में सिर्फ पाँच लाख मिलेगा। लाइक एक एग्जांपल दे रहा हूँ, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर तो हंड्रेड परसेंट कहते हैं कि हम आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी ले रहे हैं, पूरी रिकवरी देंगे।
तो हम लोग पहले ऑन प्रेमिस में जो करते थे तो अभी क्लाउड में कर रहे हैं, और अभी जो क्लाउड में जो जो पॉसिबल है जो करना है, तो अभी Kubernetes में भी वो सब सारा चीज हो सकता है, सारा चीज कर रहे हैं।
हम्म। राइट, सारा चीज हो सकता है।
मतलब सर अगर हम कस्टमर को सॉल्यूशन पिच कर रहे हैं तो हमें azure Kubernetes को पिच करना चाहिए है ना?
यही करते हैं सर, कर, यही करते हैं।
ओके, ठीक है, ठीक
मतलब अगर मान लो आपकी कंपनी में सौ प्रोजेक्ट्स आया, ठीक है, सौ प्रोजेक्ट्स आपकी कंपनी में आया Kubernetes के ऊपर, तो नाइन्टी लो, लोगों को आप ये यहाँ पे चले जाएँगे, कुछ टेन लोग होंगे जो यहाँ पे शायद नहीं जाएँगे, वो उस लेवल के लोग होंगे, जैसे बैंकिंग के हो गए कुछ, ठीक है, बहुत ज्यादा उनके लिए सिक्योरिटी मैटर करता है। जैसे आज भी इंडिया इंडिया में के कहीं भी देख लो, आप उनको कितना भी समझा लो, वो अपने मनी कभी बैंक में रखने ही नहीं जाते, उनको फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए ही नहीं, उन्हें ऑनलाइन ट्रांसफर की फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए नहीं, उनको शॉपिंग ऑनलाइन चाहिए नहीं, वो कहेंगे हम सब कुछ कैश करने वाले हैं। तो बहुत से ऐसे लोग मिल जाते हैं। तो वैसे ही है, बट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें, इजी टू यूज की बात करें तो नो डाउट बेस्ट है। फिर आपको पता भी azure devops भी चल रहा है, तो azure devops के साथ इंटीग्रेशन भी आपने इसकी कर दी, तो उधर azure devops इधर aks।
इजीली मैनेजेबल है इसमें।
इजीली मैनेजेबल।
यस करेक्ट सर।
और बाहर की कंपनी आप देखना, जितनी भी ऑस्ट्रेलियंस हैं, यूरोपियंस हैं, अमेरिकन्स हैं, सिंगापुर हैं, यहाँ पर भी जितने भी जो नए नए प्रोजेक्ट्स आते हैं ना, वो सब इनके ऊपर आते हैं, डिप्लॉयमेंट यहीं पे करने के लिए बोल रहे हैं सारे। इवन आप देखो आज के टाइम पे तो इंडियन इंडिया गवर्नमेंट की जो मोस्टली प्रोजेक्ट्स है ना, वो azure के ऊपर है।
बिल्कुल सर, जिस कंपनी में मैं हूँ सारे azure पे करती है वर्क।
हाँ,
और बिल्कुल सही कह रहे हो सर, सारे जितने भी kubernetes वगैरह है, पैस सर्विस सब azure पे ही आ रही है अभी।
मोस्टली है। गवर्नमेंट भी देखो aws में बहुत जल्दी नहीं जाती है, azure पे जल्दी जाती है।
प्री रिक्विजिट क्या रहेगा सर इसके लिए, aks के लिए? फास्ट होगा तो
प्री देखो प्री रिक्विजिट तो ऐसा कुछ भी नहीं रहेगा, क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं नहीं पढ़ाता तो मैं बोल सकता था प्री प्री रिक्विजिट, क्योंकि देखो मैंने आपको ना वो वाली चीजें भी बता दी, ठीक है। तो मैं अगर इनकी क्लस्टर लूँगा तो आपको कभी सवाल नहीं उठेगा कि ये भाई अंदर क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। मैंने आपको पूरा डिफरेंस बता दिया। और कोई भी सर्विस में जब पढ़ाऊँगा तो मैं उसकी पुरानी वाली चीजें भी बताऊँगा, लाइक इसकी, और ये भी बता के चलूँगा। तो प्री रिक्विजिट ऐसा कुछ नहीं है। हालाँकि प्री रिक्विजिट तो लोग यही बोलते हैं कि aks को पढ़ने से पहले आप ओपन सोर्स kubernetes को पढ़ के आए, बट जब मैं ओपन सोर्स को भी लेके चल रहा हूँ साथ में, अगर कोई सर्विस थर्टी मिनट्स का है तो मैं पाँच मिनट ओपन सोर्स के बारे में बोल दूँगा, तो मैं प्री रिक्विजिट मैं खुद कवर कर दूँगा, ठीक है, आपको टेंशन मत लो।
ठीक है सर।
और अगर मैं, अ, अगर हम लोग इस क्लास को एक घंटा पहले कर लें, कोई दिक्कत तो नहीं होगी आप लोग को? जैसे छः सात की जगह छः कर लें तो
नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं है।
कोई दिक्कत नहीं है ना?
कोई प्रॉब्लम नहीं है।
सब लोग रेडी हो?
तो साढ़े छह कीजिए।
साढ़े छः?
नहीं सर, सुबह अर्ली मॉर्निंग में थोड़ा फ्रेश रहता है एकदम, छह क्लियर आता
हाँ, क्योंकि क्या होता है ना, देखो छः से सात मैं भी फ्री हो जाऊँगा, फिर मैं भी ऑफिस को निकल जाया करूँगा। चलो मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है। बाकी आज तो मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, ठीक है।
तो
Okay, okay, thank you.
है। Okay sir, thank you sir, thank you, thank for great, thanks everyone.
ठीक है।